33वी पर चड़ा पुश्पा फिल्म का खुमार कहा जूकेगा नहीं यार बिहार की सियासत के लियर है, 33वी यादव फायर है तिरिस्वी का सियासी एजंडा सेट, राजनीती में बढ़ा तिरिस्वी का बीड बिहार की सियासत जितनी सियासी है उतनी ही फिल्मी भी है बिहार की राजनीती की A, B, C, D में गुणा गणित भी बहुत हैं लेकिन अगर नीता सूत्र नहीं जाने तो सवालू का हल निकलना मुश्किल हो जाता है नितीश के साथ सरकार बनाने के बाद तेरिस्वी यादव में साफ साफ संदेश दे दिया कि वो किसी भी हद तक सियासी समिकरन को बांधे रखेंगे उसके लिए अगर उनको फिल्मी डायलॉग को भी लागू करना पड़ेगा तो वो राजनीती में जरूर करेंगे तेरिस्वी यादव हर हाल में बैकफुट पर जाने को तयार नहीं तेरिस्वी यादव ने अपने प्लान को जो धार दी है वो किसी भी बिहार की नेता ने आप तक नहीं दी तेरिस्वी की हिम्मत को बढ़ता देख बड़े बड़े दिगच नीता भी अब सूचने पर मजबूर है कि कैसे तेरिस्वी को रोका जा सकता है बेहार की सियासत में बस एक ही चर्चा है कि जो नीता गटबंदन में डिप्टी सीम है जब सरकार को ही चुनोती दे सकता है तो बिहार की जुनता के लिए क्या कर सकता है बस फिर क्या था बिहार की राजनीती यहीं से नए रंकी धार में जुट गई जिब टी सीम के तौर पर बिहार की राजनीती अब तेरिसवी के नाम से जानी जाएगी क्योंकि पुश्पा फिल्म की फेमस टैलोग पर तेजस्वी यादव अब राजनीती करने उत्रे हैं और विपक्ष को संदेश दे दिया है कि वो जुकेंगे नहीं सत्ता पक्ष व या विपक्ष पिछले को सुनों से आजेडी और विहार की शिक्षा मंत्री चंदर शेकर पर हमला वर है तेजस्वी यादव ने एक ही जटके में लाइन लेंद क्लियर कर बता दिया कि किसी भी कीमत पर बैक नहीं होंगे बलकि सरकार को जुका देंगे अगर ऐसा नहीं होता तो बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार ये नहीं कहते है कि डिप्टी सीम ने तो किलियर कर दिया है अब सीम नितीश कुमार के किलियर वाले बयान पर भी राजनीती गर्म होने वाली है क्योंकि तेज़िस्वी के फैसले को नितीश कुमार भी काटने से पीछे हट रहे हैं तेज़िस्वी ने कहे दिया कि वो जुकेंगे नहीं तो नितीश भी प्रेशराइस नहीं कर रहे पूरा माचरा क्या है पहले आपको ये बता देते हैं नरसल बिहार के शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंदर शेखर ने पिछले दिनों नालंदा ओपन विश्विद्याले के कारिक्रिम को संबूदत करते हुए हिंदू धर्म गरंत राम चरित्र मानस को नफरत पैदा करने वाला पताया था जिसके बाद विपक्ष मंत्री और महा गटबंदन सरकार पर हमला वर है इसी मुद्धे पर एक सवाल के जवाब में तेजस्वी ने साप कर दिया कि वो जुकने वाले नहीं है चंदर शेखर के बयान को लेकर जब नितीश इससे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री ने गलत बाते कही हैं फिर नितीश कुमार ने कहा डिप्टी सियम में सब चीज क्लियर कर दी है आगे नितीश कुमार ने कहा कि किसी भी धर्म के बारे में किसी तरह का बयान देना टिपणी करना गलत बात है एसा नहीं होना चाहिए नितीश कुमार ने कह दिया कि डिप्टी सियम fall कर दिया तो इस बयान को लेकर बिहार की सियासत को कई बायनों में दिखा जा रहा है क्योंकि तिरसवी का प्लांस सेट है कि वो धुकेंगे नहीं और जो भी है सब क्लियर है अब तेरिस्वी के बयान पर बिहार के मुख्या नितीश कुमार खोद मुहर भी लगा रहे हैं और कह रहे हैं डिप्टी सियम ने जो कह दिया मतलब सब किलियर है एक तो जुकेगा नहीं और अब सब किलियर है कि बयान बाजी चल रही है तो दूसरी तरफ महा कटबंदन को ल कटबंदन में सब ठीक है लेकिन जो दिख रहा है वो है नहीं महा कटबंदन के नेताओं द्वारा जिस सरा बयान बाजी की जा रही है उससे तो यही लगता है कि कुछ भी ठीक नहीं बड़े नेताओं की और से बयान देकर डेमेज कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है अग देस्वी बना मृतीश की लडाई नहीं लड़ती